वेल्कम फ्रैंट्स और पॉबलीक इस्पूल आउनलाइन क्लासेश कि इस वीडियो में हम डियने रेप्लिकेशन एक सेमि कंजरबेटीव मेथड से होता है इसी टॉपिक को अध्यन करेंगे और पुरूब करेंगे कि कैसे यह सित होता है कि जो DNA का रेक्लिकेशन है वो semi conservative होता है तो पिछली वीडियो में हमने आपको बता है कि जो DNA का रेक्लिकेशन होता है उसमें आपने देखा था कि जो DNA का इस trend होता है वो एक पुराना इस्ट्रेंड होता है और जब उसका रिप्लिकेशन होता है उसी पुराने इस्ट्रेंड पर एक RNA प्राइमर आता है और फिर इस तरह से उस प्राइमर से खुल एक नाई स्ट्रेंड बना देखा है तो आपने उसमें कहने देखा थार इक आधाला का करता है और यह जो old एक strand है एक नय strand बन जाता है एक old एक new strand एक पुरणा एक नय strand होने की वज़र से इसका जो नाम दिया गया कि इसका तरीका है replication का उसको कहा गया कि जो DNA का replication होता है सेमी कंजर्वेटिंग होता है अर्ध सरच्छी होता है सेमी का मतलब अर्ध कंजर्वेटिंग होता है तो यहां पर आपने देखा कि जो DNA का replication है उसमें एक old polynucleotide होती है जिस पर एक नया strand फार्म होता है जिसको हम new strand बोलते हैं और पुरानी वाले को हम old strand है आपके template बोलते हैं तो यहां पर आपको यही प्रूब करता है जो DNA का replication है वो semi-conservative मेथेड्स से होता है इसको सबसे पहले मैथ मिजलसन और Franklin Stahl नामकक तो scientist थे उन्होंने यह प्रूब किया कि जो DNA का replication होता है वो semi-conservative Library method से होता है अत hanh je DNA का स्ट्रेंड होता है उसमें एक नया स्ट्रेंड होता है और और कत परकाय के स्ट्रेंड सब्सक्राइब करते हैं जब उसका की अंशाय होता है तो आपमे लिए इन चीज प्णभ मर newest आर्कमेडी सिध्धान्त आतने पढ़ा है और उस आर्कमेडी सिध्धान्त के अनुसार कोई की वस्ट किसी तरह में कब डोबती है और कब तैरती है सपोज ये कोई एक वस्ट है ये अधी वस्ट है अधी तैरती है और दूसरी एक वस्ट है ये जो है डोब गई और एक ऐसी बस्तु है जो यहां पर उपर तैयर है तो आप यहां पर देखेंगे इसमें आप देखेंगे आर्कमेडी सिधान्त के अगर किसी बस्तु का भार हटाए गए द्रव के भार से अधिक है तो वो बस्तु रूप जाती है अगर उस बस्तु का भार हटाए गए द्रव के भार के बराबर है तो वो जो बस्तु होगी वो गूबी हुई तैयरे है और यदि उस बस्तु का भार हटाए गए द्रव के भार से कम है द्यान रखेंगे उस बस्त का भार जो पानी में या किसी लिकुड में है उस बस्त का भार खटाये गए द्रव के भार से कम है तो वो बस्त पानी की सेतापर तैरेगे तो सेम यही नियम फालो किया मैथ्यू मिजलसन और इन्हों ने एक सीजियम क्लोराइड का सल्यूशन लिया और उसको रहोने एक ट्यूब में लेकर उसको जो होने मिक्स अप किया और मिक्स अप करने के बार उसके जो डिफ्रेंट पार्टिक्ल्स थे आप सब्सक्राइब आपने कोई लीकुर्ट लेगे और उसको अच्छे से घुमा दिया, मिक्स कर दिया, तो उसमें कुछ पार्टकिल्स ऐसे होंगे, कुछ काड़ ऐसे होंगे, जो नीचे बैठने का परियास करेंगे, नीचे बैठेंगे, क्यों? क्योंकि उनका जो भनत होगा, उसके बाद आप देखें कि जो इसके उपर वाले कड़ हैं, उनका घंड तो अवर भी कम होंगे, लाश में सबसे उपर आप कोई का इससे परत माली की ओल्स करण दिखाए पड़ेंगे, जिनका घंड तो सबसे कम हैं और वो सबसे उपर हैं, तो सेम एधी कंडिशन उन्हो उन्हों ने इस्टेरिशिया कोलाई या साथ कामें की कोलाई बोलते हैं, एक बैक्टेरिया है, जो की नामल एक्स्पेडिमेंट में यूज के रहता है, इस इस्टेरिशिया कोलाई के DNA को उन्हों ने लिया, और उस इस्टेरिशिया कोलाई के DNA को उन्हों ने एक ऐसे साल्यूशन में इस चर्चिया को लाई को उन्होंने के एक ऐसे साल्यूशन में ग्रोक राया जिसमें नाइट्रोजन फुटीन के आईसो ग्रोक थी नाइट्रोजन फुटीन के आईसो ग्रोक थी तो एक इस चर्चिया को लेल दिया जिसको कहा हरुग आया? एक ऐसे सयल्यूशन वे जिसमें नाइट्रोजयन भीटिय और और कुछ docell कोलाई पोर्भों ने एक ऐसे सयल्यूशन में ब्रोड राया जिसमें क्या था? नाइक्रोजन 14 वाले आइसो दोम ते भी जार्ठी sekali को उन्हों ने नाइक्रोजन 15 वाले सैलुशन में ब्रोकराय उगाया और उन्होंने नायट्रोजन 15 वाले सैलुशन में ब्रोकराया तो क्योंकि जो नाइक्रोजन 15 वाले उनका जो भनत होगा बुजाता होगा वो नीचे बैठने का प्रयाश करेंगे और नाइक्रोजन 14 वाले जो इस रिच्या कोलाई के डिने मुगी वो थोड़ा खुलके खुलके तो यहाँ पर यह जो आप डार्क लाइन देख रहे हैं बल बेस्घरोजन 15 लिचे जो एक्सपेरिमेट गता है और लृट को देखराओं और यह जो पतला इस्ट्रैंड आप देख लहें हैं नार्माल स्ट्राशक जी वो नाइक्रोजन फॉर्टी वाले स्ट्रैंड में कौउ तो यहां पर ओमोंने क्या देख रहा हैं इस nitrogen 15 वाले nitrogen 14 वाले solution के बैटेरिया पर उन्होंने इक्सपेरिमेंट गिया उन्होंने यह एक्सपेरिमेंट किया कि जब उन्होंने एक nitrogen 15 वाले solution बैटेरिया ग्रोख आया तो जो DNA के दोनों strand थे, आप जाते हैं कि जो DNA होता है, double stranded होता है, इस तरह से, तो उन्होंने देखा कि जब nitrogen 15 वाले solution जो बाइक दिया, उन्होंने ग्रो कराया है, उदाया है, उसके जो DNA के दोनों strand है, वो nitrogen 15 आइसोटोप रखते हैं, ठिक, इसके बाद उन्होंने क्या किया, इसी nitrogen 15 वाले bacteria को फिर उन्होंने nitrogen 14 वाले solution में ग्रो कराया, इसी essential poly वाले DNA को nitrogen 14 वाले DNA में उन्होंने सिर्ख A3D के लिए ग्रो कराया, अब जब उन्होंने इसमें ग्रो कराया, तो कुछ जो DNA था, अब यहां पर जो nitrogen 14 वाले DNA होगा, एक पतला वाला, अब यहां पर आप देखेंगे, कि जब उन्होंने nitrogen 14 वाले DNA वाले bacteria को फिरो कराया, तो आप जानते हैं, जब इसका DNA का रख्किकेशन होगा, तब यह दोनों spread अलब हो जाएंगे, यह जो दोनों spread हैं, आप देखेंगे कोई सी तरह से अलब हो जाएंगे, तो वही same condition हमने यहां पर दिखाई, तो यह जो दोनों spread हैं, बलाइक वाले मोटे, इनको हमने यहां पर दो जगा दिखा दिया, यह दोनों spread अलब होगे, आप इनमें एक नया strand बनेगा, क्योंकि आपने DNA replication ने बढ़ा है, कि यहां पर ए देखा कि कुछ ऐसे DNA थे, जिसमें एक strand उसका nitrogen 14 वाला थी, तो इसका इसका हमने कैसे निकाला, यहां पर हमने इस cesium fluoride वाले बिलेर में इस के DNA को डाल दिया, अब सबसे नीचे और हमने क्या देखा, सबसे नीचरी सता पर हमने देखा, कि जो nitrogen nitrogen 15 वाले दोनों strand हैं, अधार इस प्रकरार के जो दोनों strand nitrogen 15 रखते हैं, वो DNA दीचे बाटते हैं, और ऐसे DNA जो एक nitrogen 15 रखते हैं, और एक strand nitrogen 14 रखता हैं, वो बीज में आगा है, यह किस देखा nitrogen 14 वाला है, एक nitrogen 15 वाला है, क्यों, क्योंकि उत्यों इंटर्मेजर होगा ना, इसका होगा, आप सबसे उपर होगा ने देखा कि nitrogen 14 रखते हैं, और nitrogen 14 वाले strand थे, अगर इसको एक फिर से nitrogen 14 वाले मिलेर में उगाए, nitrogen 14 वाले सेल्यों को भूंगा है, तो हमारा जो दूसरा strand बनेगा, नाइटरोजन 14 वाला strand बनेगा, अथा खलकर nitrogen वाल बनेगा, यह इस तरह से बनेगा है, यह जो strand है, आप देखने हैं, इसमें एक मोटान यह पतला है, अथा दिया इंटर्मेजर होगा, अब दूसरा जो strand यह पतला अलग होगा था, उसका जब रेफ्रीकेशन होगा, क्योंकि में यह नाइटरोजन 14 का है, इसलिए जो strand बनेगा, नाइटरोजन 14 टाइप का अथा पतला strand बनेगा, उसकार से, तो यह जो आप देखने हैं, कंडिशन की यह वाली है, यहाँ पर देखने हैं, आप की सबसे उपर है, तो कहने का मतला बूलता यह था, कि जब यहाँ पर एक strand पतला है, और एक मोटा है, अथात एक नाइटरोजन 14 है, एक नाइटरोजन 15 strand बनेगा है, तब वो इंटर्विल्येट पोजीशन ले रखा है, अगर दोनों नाइटरोजन 15 वाले strands हैं, वो नीचे आ अगर दोनों strand नाइटरोजन 14 हैं, तो वो सबसे उपर है, कहने का मतलब यह हुआ, कि यहाँ पर जो DNA का replication हुआ, वहाँ पर दोनों strand अलग हो रहे हैं, और एक नए strand का formation हो रहा है, जैसा आपने यहाँ पर देखा, कि जब यह दोनों strand अलग हो गए, दोनों strand अलग हो गए, यह नाइटरोजन 15 मतलग मतला है, और यह पतलावा नाइटरोजन 14, जब यह दोनों अलग हो गए, और अनको जब नाइटरोजन 14 तो उनमें नाइटरोजन 14 वालग भूडा गया है, एक नया जो strand बना, यह पतला यह आपो कहके हाँ, यह नया बना कि नाइटरोजन 14 व तो यहां पर आपके दिखा कि एक नाइटोजन फिप्टीन वाला जो टेंपलेट पुराना वाला तो उन्होंने इससे निस्कर्ष निकाला कि जो डियन्ने का फार्मेशन होता है उसमें एक स्ट्रेंड पुराना होता है जिसको हम टेंपलेट बोलते हैं दूसरा स्ट्रेंड नया बनता है जो न्यू स्ट्रेंड होता है तो इसी एक पुराने और एक यू इस्ट्रेंड बनें दे की वजने से उन्होंने बताया चो डियन्ने का रेप्लिकेशन होता है वो सेमी कउल्ज़र्वेटि में सब्सक्रिश्श कोता है